Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए biology का फोर्थ क्लास लेके आया हूं, जिसमें आपका हम आज बात करेंगे classification Of Nutrients. क्योंकि इससे पहले जो आपका वीडियो आया था उसमें आपको इससे जुड़ा हुआ जो मेथड था उसको आपको बता दिया गया था, फोटोसिंथेसिस का जो था और आपका जो फोटोसिंथेसिस में वही आपका ऑटोट्रॉप्स था और हेट्रोट्रॉप्स था, वो सारी चीज़ को आपको बता दिया गया है। इससे पहले अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को देख ले, क्योंकि पार्ट बाई पार्ट आपका क्या हो रहा है, आपका इसका क्लासिफिकेशन किया जा रहा है और एक एक करके हम क्या कर रहे हैं, सारे चीज़ों को जान रहे हैं। और ये आपका हर क्लास के लिए, जो आपका जूनियर से लेकर सीनियर से लेकर आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम तक, हर क्लास के लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। तो पूरे वीडियो को हम एक एक करके, पूरे biology को एक एक करके हम क्या करेंगे, वीडियो पार्ट बाय पार्ट में हम खत्म करेंगे और शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बनाया जा रहा है। फिर धीरे धीरे इसका टाइम ड्यूरेशन क्या किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। लेकिन अभी शुरू में बेसिक में आपको इसको कम रखा गया है, फिर इसको हम आगे धीरे धीरे करके बढ़ाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। ये आपका फोर्थ वीडियो है, तो आपको लिख देते हैं, ये आपका पार्ट फोर हो गया। इससे पहले अगर आप नहीं देखे हैं पार्ट थ्री, वन टू थ्री आपका आया है, उसको देख लें तो ज़्यादा बेटर है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं एक एक करके पूरे पार्ट्स को। सबसे पहले हम जानेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ जो Nutrients है, ठीक है। इसमें according to according to their, सबसे फर्स्ट जो हो गया इसमें फर्स्ट अगर हम बात करेंगे कि तो according to their work and uses, work और यूज के काम और आपका यूज के आधार पर इसको कितना भाग में बांटा गया है, तो उस चीज को हम देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो ये एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है कौन कौन करता है, किसके द्वारा होता है, तो फैट और आपका कार्बोहाइड्रेट, फैट और कार्बोहाइड्रेट के द्वारा क्या होता है, एनर्जी आपको प्रोवाइड होता है। जिसमें आपको एक चीज और ध्यान में रखना है कि एक ग्राम अगर आपका फैट लिया जाएगा तो एक ग्राम फैट में आपका नाइन पॉइंट थ्री कैल्विन आपका होता है, और एक ग्राम अगर हम कार्बोहाइड्रेट में बात करेंगे तो फोर पॉइंट थ्री कैल्विन होता है। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो ये क्या करता है, पहला तो एनर्जी प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो बॉडी ग्रोथ एंड बता रहा है protein, body growth and protein में अगर हम बात करेंगे तो देखिए प्रोटीन में आपको पता ही है एमिनो एसिड के बारे में। एमिनो एसिड जो होता है पेप्टॉन से लेकर आपका पेप्टॉन में पहले कन्वर्ट होता है, फिर आपका किस चीज में, पेप्टाइड प्रोटीन में आपका कन्वर्ट होता है। इस चीज को याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें तो नाइट्रोजन जो फिक्सेशन होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन जो होता है वो राइजोबियम बैक्टीरिया जो होता है उसके द्वारा ये होता है। राइजोबियम, राइजोबियम आपको ध्यान में रखना है, जनरली जो होता है दलहनी पौधे में, दलहनी पौधों में ये क्या होता है, उसके जड़ों में ये पाया जाता है। इस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में क्या, एटीएम, एटीएम that means आपका एटमॉस्फेयर हो गया। एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को क्या करता है, नाइट्रोजन कंपाउंड में और आपका क्लोस क्लोस्ट्रीडियम जो होता है उसमें ये क्या करता है, कन्वर्ट करता है। दो चीज में, एक नाइट्रोजन कंपाउंड में हो गया और दूसरा आपको ध्यान में रखना है क्लोस क्लोस्ट्रीडियम बता रहा है, ठीक है ना, क्लोस्ट्रीडियम, इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में कन्वर्ट करता है आगे हम बात करेंगे नाइट्रोजन जो होता है, नाइट्रोजन इन प्लांट्स अगर हम बात करेंगे, ठीक है ना, तो वो आपका ध्यान में रखना है कि इन फॉर्म ऑफ बता रहा है कि नाइट्रेट के फॉर्म में वो क्या करता है, सॉइल से प्राप्त करता है। कौन, अगर हम बात करेंगे नाइट्रोजन जो होता है प्लांट्स, प्लांट्स जो होता है नाइट्रोजन कैसे प्राप्त करता है, तो आपको ध्यान में रखना है आपको कैसे, तो ये आपका जड़ से करता है, नाइट्रोजन को नाइट्रेट के फॉर्म में डायरेक्ट नहीं लेता है, वो नाइट्रोजन को नाइट्रेट के फॉर्म में क्या करता है, कन्वर्ट करता है और उसके बाद ये इसको लेता है, और वो कहां से लेता है, तो सॉइल से लेता है, इस चीज को ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रोटीन जो सिंथेसिस होता है, प्रोटीन का जो सिंथेसाइज करता है वो कौन करता है, राइबोसोम करता है। राइबोसोम, राइबोसोम को ही आपको याद रखना है कि राइबोसोम को हम प्रोटीन फैक्ट्री के नाम से भी हम क्या करते हैं, इसको जानते हैं, राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, एक चीज और याद रखिएगा, स्टडी ऑफ टिश्यू। आपको कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीज आपको डाल दिया जाता है ताकि आपका जो है बेसिक कुछ कुछ जो चीज है वो आपको ध्यान में रहता जाए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं स्टडी ऑफ टिश्यू अगर हम बात करेंगे तो हिस्टोलॉजी बोलते हैं। टिश्यू का जो अध्ययन, सेल का आपको बता दिया गया था कि सेल का जो अध्ययन होता है उसको साइटोलॉजी बोलते हैं, और आपका टिश्यू का अगर हम बात करेंगे तो हिस्टोलॉजी। एक चीज और याद रखना है, टिश्यू का जो खोज किया था कौन किया था, बिचेट, ठीक है ना, बिचेट किए थे, ठीक है, बिचेट किए थे। और ये कब किए थे, 1801 ईस्वी में किए थे, 1801 में, इस चीज को भी याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में, तो आपको याद रखना है Metabolism, ठीक है, Metabolism, Metabolism क्या होता है इस चीज के बारे में हम पार्टिकुलर जानेंगे। उससे पहले आप Metabolism सिर्फ जान लीजिए, इसको दो पार्ट में बांटा गया है Metabolism को, लेकिन पहले आप जान लीजिए कि ये करता क्या है। Metabolism को हिंदी में हम उपापचय बोलते हैं, उपापचय बोलते हैं, ठीक है, उपापचय, उपापचय। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑल जो बायोकॉमिक बायोकेमिकल जो होता है, all biochemical reaction inside human body, जितना भी हमारे शरीर के अंदर जो बायोकेमिकल जो रिएक्शन होता है वो किसके द्वारा होता है, Metabolism के द्वारा ही होता है। Metabolism को आपको पता होना चाहिए कि दो पार्ट्स में आपको बांटा गया है, देख लीजिए यहाँ पर Metabolism को अगर हम बात करेंगे तो दो पार्ट में, एक Catabolism हो गया जिसको हम हिंदी में अपचय बोलते हैं, और एक होता है Anabolism. Anabolism में क्या होता है, आपका उपचय होता है। ये दोनों चीज को याद रखना है। Catabolism क्या करता है, तो बिग कॉम्प्लेक्स जो मॉलिक्यूल्स होता है, big complex molecule breaks into small और सिंपलर, बता रहा है कि मॉलिक्यूल्स में इसको क्या करता है, कन्वर्ट करता है, और वहां पर प्लस आपका एक्सोथर्मिक रिएक्शन वहां पर होता है जिसको हम उष्माक्षेपी बोलते हैं। और ये कहां आपको देखने के लिए मिलेगा, तो ये डाइजेशन और रेस्पिरेशन जो होता है वहां पर हमारे बॉडी के अंदर ये देखने के लिए आपको मिलता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Anabolism. Anabolism में जो होता है ये क्या करता है, स्मॉलर जो होता है, स्मॉलर Anabolism में स्मॉलर को सिंथेसाइज करता है और बिगर प्लस ये क्या करता है, एनर्जी, एनर्जी यहां पर क्या होता है, एनर्जी जो रिक्वायर्ड होता है वहां पर आपको ध्यान में रखना है कि इंडोथर्मिक रिएक्शन यहाँ पे होता है जिसको हम उष्मा शोषी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में आपका, यहां पर हम बात कर रहे थे कि मेटाबॉलिक बता रहा है कि जो रेगुलेट्स करता है मेटा, ये मेटाबॉलिक को कौन रेगुलेट्स करता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि मेटाबॉलिक्स जो होता है किसके द्वारा रेगुलेट, विटामिन और मिनरल्स के द्वारा होता है। इसी में हम बात करेंगे जेनेटिक कैरियर के नाम से किसको जानते हैं, ये सारा आपका याद रखिएगा according to their work and uses पर है आपका एनर्जी प्रोवाइड हो गया, बॉडी ग्रोथ हो गया, नाइट्रोजन फिक्सेशन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सी में आपका तो मेटाबॉलिक बता रहा है कि रेगुलेट्स जो होता है किसके द्वारा होता है, विटामिन और मिनरल्स के द्वारा होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जेनेटिक कैरियर के नाम से हम किसको जानते हैं, तो डीएनए और आरएनए को हम जेनेटिक कैरियर बोलते हैं, क्योंकि उसी के द्वारा जो अनुवांशिक गुण होता है जो माता पिता का, इसी के द्वारा आता है, इसीलिए इसको जेनेटिक कैरियर। जेनेटिक्स में आपको ध्यान में रखना है जीन्स, जीन्स आपको देखना है, ठीक है। जीन कहाँ आपका डीएनए में, और डीएनए में आपका क्या क्रोमोसोम, ठीक है ना। क्रोमोसोम आपको ध्यान में रखना है कि ह्यूमंस के अंदर 46 होता है, पता ही है, और आपको बताया गया था कि एक 46 होता है तो क्या होता है, 46 क्रोमोसोम होता है, लेकिन 46 से एक कम होता है, 45 होता है। 45 को हम क्या कहते हैं, टर्नर सिंड्रोम बोलते हैं। 45 वाले को टर्नर सिंड्रोम बोलते हैं। और जब 47 हो जाता है, 47 होता है तो वहां पे हम डाउन सिंड्रोम बोलते हैं। याद रखना है इस चीज को। टर्नर सिंड्रोम में आपको याद रखना है कि जो टर्नर सिंड्रोम होगा, टर्नर सिंड्रोम में हम ये पहले भी बता चुके हैं, टर्नर सिंड्रोम में अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 45 हो जाएगा, और डाउन में अगर हम बात करेंगे, डाउन सिंड्रोम में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर 47 हो जाता है। ये चीज दोनों को याद रखना है, एग्जाम में काफी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। और डीएनए और आरएनए जब आपको ध्यान में रखना है कि ये pentose sugar, pentose, pentose sugar confirmation करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जीन का जो खोज किया था, कौन किया था, जॉर्ज आपका मेंडल किए थे, जिनको फादर ऑफ जेनेटिक्स के नाम से भी हम क्या करते हैं, जानते हैं। फादर ऑफ जेनेटिक्स किसको कहेंगे, तो आपका ध्यान रखना है जॉर्ज मेंडल, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये जो जीन शब्द, जो टर्म जो है, टर्म किसके द्वारा दिया गया था, जीन शब्द के जो जन्मदाता थे जोहानसन थे, इस चीज को भी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, यहां पर आपको ये तो बता दिए, नेक्स्ट हम इसमें बात करेंगे, देख लीजिए ये तो हो गया। अब दूसरा ये तो हो गया आपका अकॉर्डिंग टू दियर बता रहा है कि वर्क एंड यूजेज। सेकंड चीज होगा according to their chemical composition में अगर हम बात करेंगे, Nutrients का अगर हम बात करेंगे केमिकल कॉम्पोजिशन, तो यहां पर ध्यान में रखना है, यहां दो पार्ट्स में इसको बांटा गया है। एक होता है मैक्रो होता है, ठीक है, मैक्रो होता है, और दूसरा माइक्रो Nutrients होता है। एक मैक्रो होता है, एक माइक्रो होता है। मैक्रो में क्या होता है, तो याद रखिएगा मैक्रो में जो क्या होता है, रिक्वायर्ड बता रहा है कि इन मोर बता रहा है क्वांटिटी। मैक्रो जो हमारे शरीर में है उसको ज्यादा मात्रा में क्या होता है, जरूरत होता है, ठीक है ना, जो कि डाइजेस्टिव बता रहा है कि इन our body में हम बात करेंगे। और नेक्स्ट इसमें बात करेंगे कि कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, फैट्स हो गया और प्रोटीन जो हो गया, ये मैक्रो Nutrients के अंदर क्या होता है, आता है। याद रखना इस चीज को। मैक्रो के अंदर कौन कौन आ जाएगा, कार्बोहाइड्रेट्स आ जाएगा, फैट्स आ जाएगा और आपका प्रोटीन आ जाएगा, जिसको हम बात करेंगे कि ये ज्यादा मात्रा में हमको क्या होता है, जरूरत होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे माइक्रो बता रहा है, माइक्रो Nutrients जो होता है ये रिक्वायर्ड इन स्मॉल क्वांटिटी, इसको कम मात्रा में हमारे शरीर को जरूरत होता है, not digestive in our body बता रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे विटामिन, विटामिन हो गया, मिनरल्स हो गया, वाटर हो गया, ये आपका जो विटामिन मिनरल्स एंड वाटर जो हो जाएगा ये आपका Macro Nutrients में आ जाएगा। मैक्रो में आपको ध्यान में रखना है कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये इस चीज को ध्यान रखना है कि ये ज्यादा मात्रा में आपको चाहिए और ये स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे, देखिए फर्स्ट अगर हम बात करेंगे इसमें कार्बोहाइड्रेट जो दिया हुआ है तो कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, तो कार्बोहाइड्रेट्स देखिए कार्बोहाइड्रेट एक होता क्या है, तो ये देखिए ये आपका कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ही एक कंपाउंड है। वहीं यहाँ लिखा हुआ है सी एच ओ कंपाउंड हो गया। सी एच ओ कंपाउंड का मतलब क्या हो गया कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ही ये कंपाउंड होता है। और आपको ध्यान में रखना है कि इसका जो फॉर्म होता है वो C N H two N O N होता है, C N H two N O N, या इसी को हम सी एच टू ओ और हॉल इसका जो होता है एन होता है। एन से जब मल्टीप्लाई करिएगा तो ये एन यहाँ पे आ जाएगा और ये एन टू में लग जाएगा और ओ में लग जाएगा, तो ये बनेगा। तो इस चीज को ध्यान रखना है, दोनों फॉर्म में आपको देखने के लिए मिलता है कार्बोहाइड्रेट को। और याद रखना है कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो होगा यहाँ पे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का वन टू वन का होगा, कार्बोहाइड्रेट में वन टू वन का होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ बता रहा है कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ग्लूकोज बोलते हैं। सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है उसको ग्लूकोज के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि ये करता क्या है आपका, तो याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट जो होता है इंस्टेंट एनर्जी, बहुत जल्दी अगर एनर्जी प्रोवाइड, जैसे केला ओला से जो होता है आपका, ठीक है, वो सबसे आपका क्या होता है, तुरंत आपको एनर्जी फॉर्मेशन होता है। तो इंस्टेंट एनर्जी के लिए आपको ध्यान में रखना है कार्बोहाइड्रेट का यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसका जो सोर्स होता है हनी, हनी को आपको याद रखना है, हनी का जो अध्ययन होता है आपका मधुमक्खियों का, उसको हम एपीकल्चर बोलते हैं। इस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है, एपीकल्चर। नेक्स्ट हम बात करेंगे बनाना हो गया, पोटैटो हो गया, राइस हो गया, वीट हो गया, मटन हो गया, चिकन हो गया, ईटीसी, ये सारा चीज जो होता है ये सब में आपका कार्बोहाइड्रेट का मात्रा होता है। नेक्स्ट आपको ध्यान में रखना है कि एनर्जी जो आपको कार्बोहाइड्रेट में हम पहले भी हम बता चुके थे कि वन ग्राम में आपका फोर पॉइंट थ्री कैल्विन होता है, ठीक है, वन ग्राम में आपका फोर पॉइंट थ्री कैल्विन यहीं पे आपको बताया गया था। वन कहाँ गया आपका, हाँ यहाँ देखिए वन ग्राम में आपका नाइन पॉइंट थ्री कैल्विन हुआ तो फैट में अगर हम बात करेंगे, लेकिन कार्बोहाइड्रेट अगर वन ग्राम लेंगे तो फोर पॉइंट थ्री कैल्विन। आपको इस चीज को दोनों को ध्यान रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे C six H twelve O six, जो ग्लूकोज हो गया प्लस आपका ऑक्सीजन, दोनों जब मिलता है यहाँ पे तो आपको ध्यान में रखना है कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, साथ में वाटर का फॉर्मेशन होता है, और एटीपी, एटीपी या आपका जो एटीपी ऊर्जा के फॉर्म में यही से एनर्जी मिलता है हम लोग को, एटीपी के फॉर्म में ही एनर्जी प्रोवाइड होता है, ठीक है, या उसी को एबीपी भी बोलते हैं, एटीपी और एबीपी। एटीपी को हम एडिनोसाइन बता रहे हैं, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट के नाम से जानते हैं। और याद रखिएगा एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट का जो सिंथेसिस करता है इसको कौन करता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया करता है। इस चीज को भी याद रखना है, माइटोकॉन्ड्रिया करता है, ठीक है ना। इसके अंदर जो इलेक्ट्रोकेमिकल एक प्रोटॉन होता है, ठीक है ना, जो माइटोकॉन्ड्रिया के चारों ओर जो होता है वो घिरा हुआ रहता है, एक झिल्ली से घिरा हुआ रहता है, उसी के द्वारा ये होता है, ठीक है। और आपको ध्यान में रखना है कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या कहते हैं, पावर हाउस बोलते हैं, ठीक है ना, पावर हाउस ऑफ सेल के नाम से हम इसको जानते हैं, ठीक है ना। और इसको याद रखिएगा एडिनोसाइन एटीपी को एनर्जी करेंसी या पावर करेंसी के नाम से भी हम जानते हैं। एनर्जी करेंसी या पावर करेंसी के नाम से हम किसको जानते हैं, तो एटीपी को जानते हैं। इस चीज को भी आपको याद रखना है, इस चीज को इंपॉर्टेंट है आपका।
नेक्स्ट हम बात करेंगे कि आपका ये पावर हाउस तो हो ही गया आपका, तो इतना सारा चीज जो है आपका ये आपका कार्बोहाइड्रेट के बाद फिर आएगा फैट्स आएगा, उसके बाद हम एक एक करके क्या करेंगे सारे चीज को जानेंगे। तो इस वीडियो में हम यहीं तक इसको रखते हैं और जितना भी चीज बताया गया है आपका बहुत कम समय में बहुत सारा जो मेन पॉइंट्स है उस सारे चीज को इंक्लूड किया गया है। इसके बाद भी अगर कुछ पॉइंट्स रहेगा तो वो फिर पार्ट बाय पार्ट में आपका फिर जो बचेगा आपका फिर एक आएगा, लेकिन ये एक कंप्लीट वीडियो आपका पूरा बायो का चलेगा जिसमें हम सारे चीज को कवर कर लेंगे। इसके बाद जो बचेगा उसके बाद भी फिर कुछ क्वेश्चन जो बचा हुआ है इसमें, इसके बाद भी उसमें उसको इंक्लूड किया जाएगा। तो चलिए वीडियो को देखते रहिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर पहला वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उस वीडियो को भी देखें ताकि आपका पूरा कंप्लीट कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.